Chapter 14 mensuration brain teaser का क्वेश्चन नंबर 10 है। एन आयरन पाइप, एक आयरन पाइप है यानी कि एक होलो सिलेंडर है, इज़ 21 मीटर लॉन्ग और 20 मीटर मीटर लॉन्ग है यानी कि उसकी हाइट है, and its exterior diameter, exterior diameter दे रखा है 8 सेंटीमीटर और if the thickness of the pipe is 1 centimetre और थिकनेस दे रखी है पाइप की 1 centimetre and iron weight is 8 gram per cubic centimetre, find the weight of the pipe. पूरी पाइप का हमने वेट निकालना है और 1 सेंटीमीटर क्यूब का या 1 क्यूबिक सेंटीमीटर का वेट दे रखा है 8 ग्राम। तो हम क्या करेंगे इस क्वेश्चन में, हम पाइप का वॉल्यूम निकाल लेंगे। पाइप का वॉल्यूम निकालते ही और निकालने के बाद 8 ग्राम से मल्टीप्लाई कर देंगे, वो उसका आ जाएगा वेट। अब देखो कैसे करना है। हाइट ऑफ पाइप, अब हाइट ऑफ पाइप यानी कि लेंथ ऑफ पाइप हमें दे रखी है और पाइप क्या होता है, एक होलो सिलेंडर होता है, 21 मीटर दे रखी है। 21 मीटर को हमने आ, क्योंकि बाकी सारी चीज़ें सेंटीमीटर में दे रखी हैं इसलिए हम मीटर को भी सेंटीमीटर में चेंज कर लेंगे। 21 मीटर को 100 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा 2100 सेंटीमीटर। इसको हमने सेंटीमीटर में चेंज कर लिया। अब थिकनेस कितनी है इसकी, 1 सेंटीमीटर थिकनेस है 1 सेंटीमीटर और एक्सटीरियर डायमीटर, एक्सटीरियर डायमीटर है हमारा 8 सेंटीमीटर और एक्सटीरियर एक्सटर्नल रेडियस कितना हो जाएगा, आउटर कह लो या एक्सटर्नल कह लो, ठीक है। एक्सटर्नल रेडियस कितना हो जाएगा, एक्सटर्नल रेडियस हो जाएगा हमारा एट बाई टू यानी कि 4 सेंटीमीटर। और इनर रेडियस कैसे निकलेगा या इंटरनल रेडियस कैसे निकलेगा, आउटर रेडियस में से या एक्सटर्नल रेडियस में से थिकनेस को माइनस कर देंगे तो हमारे पास आ गया इनर रेडियस। देखो इस, इस टाइप का था, ऊपर से पाइप ऐसे दिख रही थी हमें, इस टाइप की दिख रही थी, ठीक है, ऐसे होती है पाइप। अब ये इसकी है थिकनेस, ये क्या है इसकी थिकनेस है, ये इतनी मोटाई है इसकी, ये थिकनेस है। यहाँ से लेके सेंटर से लेके यहाँ तक ये इसका क्या है, स्मॉल और है, आर है, स्मॉल आर है, ये क्या है इंटरनल रेडियस। और यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा पूरा ये यहाँ से लेके यहाँ तक, ठीक है, ये कैपिटल आर है, ये क्या है आउटर रेडियस। और ये क्या थी इसकी थिकनेस थी, ये क्या थी थिकनेस। ये टोटल में से अगर ये स्मॉल और स्मॉल आर माइनस कर दें तो हमारे पास थिकनेस बचेगी, या फिर हम कहें आउटर रेडियस में से अगर हम थिकनेस को माइनस कर दें तो क्या बचेगा हमारे पास, इंटरनल रेडियस बचेगा, ठीक है। तो यही हमने अब इस पाइप का अब हमने वॉल्यूम निकालना है, ये सारी चीज़ें हमने लिख ली, इंटरनल रेडियस लिख लिया, एक्सटर्नल रेडियस लिख लिया, इंटरनल रेडियस लिख लिया, वो और इसकी क्या लिख ली हमने, हाइट लिख ली पाइप की, ठीक है। अब लिख, लिखेंगे हम volume of pipe. Volume of pipe क्या होगा, external volume minus internal volume. External volume क्या है, सिलेंडर का क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच। सिलेंडर का वॉल्यूम क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. एक्सटर्नल में तो कैपिटल आर ले लिया हमने, एक्सटर्नल रेडियस ले लिया, और, और इंटरनल रेडियस क्या होता है, इंटरनल वॉल्यूम क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच. इंटरनल में हमने क्या ले लिया, इंटरनल रेडियस ले लिया, ठीक है। इंटरनल वॉल्यूम में इंटरनल रेडियस ले लिया हमने। तो अब सारी वैल्यू पुट कर दो। पाई की वैल्यू क्या है, ट्वेंटी टू बाई सेवन है, और कैपिटल आर कितना था हमारे पास, फोर था, फोर इंटू फोर, और एच दोनों का सेम है, हाइट दोनों की सेम है, ट्वेंटी वन हंड्रेड, और इधर भी ऐसे ही रखेंगे twenty two by seven, R था थ्री, थ्री इंटू थ्री, और ये क्या आ जाएगा ट्वेंटी वन हंड्रेड। आप क्या करेंगे, या तो कॉमन लेके कर लो या इसको सॉल्व करो, इसको सॉल्व करो, इसमें से ये माइनस कर दो, आंसर हमारा, ठीक है, हमारे पास आ जाएगा, इसका वॉल्यूम आ जाएगा हमारे पास, ठीक है। या हमने क्या ले लिया, हमने ये कॉमन ले लिया, ट्वेंटी टू बाई सेवन इसमें भी है, twenty two by, twenty two by seven इसमें है, इसमें भी है, ठीक है, और ट्वेंटी वन हंड्रेड इसमें भी है, इसमें भी है, तो ये ले लिया हमने कॉमन। इधर रह गया फोर फोर जा सिक्सटीन, और इधर रह गया थ्री थ्री जा nine, sixteen minus nine, sixteen minus nine होता है सेवन। अब क्या करेंगे भाई, इसकी कर दो कटिंग, सेवन थ्री जा, आप मल्टीप्लाई कर दो ट्वेंटी टू थ्री हंड्रेड और सेवन की मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास ये आ जाएगा, ठीक है। इतना क्या आ गया हमारे पास, वॉल्यूम ऑफ पाइप है, वॉल्यूम ऑफ पाइप। और वन सेंटीमीटर क्यूब का वेट दे रखा था एट ग्राम, और इतने सेंटीमीटर का वेट कितना हो जाएगा, इसको एट से कर देंगे हम मल्टीप्लाई। जब इसको एट से मल्टीप्लाई करी तो वेट ऑफ पाइप आ गया हमारे पास इतने ग्राम। अब ग्राम को अगर किलोग्राम में चेंज करना है हमने तो वन थाउजेंड से कर देंगे हम इसको डिवाइड, तो वन थाउजेंड से डिवाइड करेंगे तो ये किलोग्राम में चेंज हो जाएगा। टू जीरो से टू जीरो होगी कट, अब एक जीरो रहेगी तो वन के बाद पीछे से लग जाएगा decimal, three sixty nine point six kilogram. ये क्या आ गया, वेट ऑफ द पाइप आ गया, ठीक है। जब भी ऐसा क्वेश्चन आए वेट ऑफ द पाइप आए तो आपने क्या निकालना है, वॉल्यूम ऑफ पाइप निकालना है। और वॉल्यूम ऑफ पाइप क्या होता है, external volume minus internal volume. जो वॉल्यूम आ जाएगा उसको जो इस क्वेश्चन में दे रखा है उसने, जैसे इसमें one centimetre, one cubic centimetre का वेट दे रखा था एट ग्राम, उसको उस वॉल्यूम जो हमने वॉल्यूम निकाला उससे उससे मल्टीप्लाई कर देंगे और हमारा आंसर आ जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है। अब क्वेश्चन नंबर इलेवन ये इजी है, थोड़ा सा कंसेप्ट समझना है बस आपने। A well is dug twenty metre deep, एक कुआँ ऐसे इस तरह का कुआँ था, उसको खोदा गया और ट्वेंटी मीटर डीप था ये, इसकी हाइट थी भाई ट्वेंटी मीटर और हैज़ ए डायमीटर, और इसका डायमीटर टोटल डायमीटर था भाई seven, seven metre. The earth which is so dug out is spread evenly on a rectangular plot. अब क्या किया भाई, अब जो इससे मिट्टी खोदी गई, कुआँ खोदा, कुएँ खोदने से क्या निकलेगी भाई, मिट्टी निकलेगी। जब कुएँ को खोदा गया, बनाया गया शुरू में, तो मिट्टी निकली गई, मिट्टी निकली तो इस मिट्टी को ऐसे बिछा दिया यहाँ पे, ठीक है, और एक क्या बना दिया, एक रेक्टेंगल बना दिया, रेक्टेंगुलर, इसने क्या किया, रेक्टेंगुलर प्लॉट बना दिया। तो इसकी कुछ लेंथ होगी, इसकी ब्रेड्थ होगी और इसकी क्या होगी भाई, हाइट भी होगी। वही हाइट हमने इसकी निकालनी है। इस जो रेक्टेंगुलर प्लॉट है, ऐसे मिट्टी यहाँ पे जमा कर दी गई, तो मिट्टी की लेंथ होगी, ब्रेड्थ होगी और कुछ हाइट भी होगी, और मिट्टी की कुछ हाइट भी होगी, ऐसे हाइट भी होगी। तो हाइट हमने निकालनी है। What is the height of the platform so far, इसकी हाइट हमने निकालनी है। अब क्या है भाई, सबसे पहले तो लिख लिया हमने जो ये सिलेंडर था यानी कि जो कुआँ था, हाइट है उसकी ट्वेंटी मीटर और डायमीटर है उसका सेवन मीटर, तो रेडियस कितना हो जाएगा, सेवन बाई टू, हाफ हो जाएगा डायमीटर का, सेवन बाई टू मीटर। अब क्या निकाल लेंगे हम, वॉल्यूम निकाल लेंगे कि मिट्टी कितनी निकली है। Volume of the earth dug out, volume क्या होएगा इस मिट्टी का वॉल्यूम, जो इस कुएँ का वॉल्यूम आएगा वही इस मिट्टी का वॉल्यूम होगा। तो पाई आर स्क्वायर एच, तो pi r square h, r कितना है seven by two, seven by two multiply twenty. अब इसको करेंगे हम सॉल्व, जब इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आएगा seven seventy metre cube, seven seventy cubic metre. इतना क्या आ गया, मिट्टी का वॉल्यूम आ गया। ये हमारे पास क्या आ गया, जो अर्थ हमने निकाल लिया यानी कि मिट्टी जो हमने निकाल लिया है वो इसका वॉल्यूम आ गया हमारे पास। अब देखो इस क्वेश्चन को क्या करना, अब पॉइंट समझने वाला है। जो मिट्टी हमने यहाँ से निकाल ली है वही मिट्टी हमने यहाँ पे रखी है, यानी कि इसका वॉल्यूम और इसका वॉल्यूम, मिट्टी तो सेम है, दोनों मिट्टी का वॉल्यूम क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा। ये सिलेंडर था और ये क्या है, एक रेक्टेंगुलर प्लॉट है। रेक्टेंगुलर प्लॉट का मतलब ये क्या है, एक क्यूबॉइड है। ये क्या है, एक क्यूबॉइड है। क्यूबॉइड की लेंथ होती है, ब्रेड्थ होती है और हाइट होती है, ठीक है। ये मैंने तो सिर्फ इसकी दो वो बनाई है, मगर एक ये क्या चीज़ है, एक आप ये लगाओ कि ये एक क्यूबॉइड है, ठीक है। जो मिट्टी बिछाई गई है, मिट्टी की कुछ क्या है, मिट्टी की लेंथ है, ब्रेड्थ है और हाइट भी है, ठीक है। तो इसका वॉल्यूम और इसका वॉल्यूम इक्वल हो जाएगा। किसका वॉल्यूम, सिलेंडर का वॉल्यूम जो हमने निकाली है मिट्टी उसका वॉल्यूम, और जो ये क्यूबॉइड है यानी कि जो प्लेटफॉर्म है उसका वॉल्यूम इक्वल हो जाएगा। बस यही स्टेप समझने वाला था। तो इसका वॉल्यूम तो हमने निकाल लिया, सिलेंडर का वॉल्यूम। तो लेंथ ऑफ प्लेटफॉर्म कितनी है, 22 मीटर, ब्रेड्थ कितनी है, 14 मीटर गिवन है ये, और हाइट जो हमने निकालनी है उसको हमने कैपिटल एच मान लिया, एच मीटर। अब क्या है भाई, तो according to question volume of platform, इस, इस प्लेटफॉर्म का वॉल्यूम, प्लेटफॉर्म का वॉल्यूम और इस जो सिलेंडर है यानी कि अर्थ जो हमने निकाली है, मिट्टी जो निकाली है उसका वॉल्यूम इक्वल हो जाएगा। तो volume of platform equal to volume of earth dug out. Volume of platform, volume, platform क्या है, एक क्यूबॉइड है, length multiply breadth multiply height, ये आपको पता होगा कि क्यूबॉइड का वॉल्यूम क्या होता है, और इसका वॉल्यूम हमने निकाला ही है अभी, volume of earth dug out seven seventy निकाला है, तो यहाँ पे सेवन सेवेंटी रख देंगे। एल की वैल्यू ट्वेंटी टू है, बी की वैल्यू कितनी है, फोर्टीन है, तो ये इधर अब इधर मल्टीप्लाई कर रहा है, इधर जाके डिवाइड कर देगा, नीचे आ जाएगा। अब इसको काट दो, इसकी कटिंग करेंगे, सेवन सेवन जा हो जाएगा ये, और ज़ीरो इलेवन से कट जाएँगे, इलेवन सेवन जा और जीरो, इलेवन टू जा, और फिर टू से कटिंग कर देंगे तो थर्टी फाइव आ जाएगा। अब इसकी सेवन से सेवन टू जा और सेवन फाइव जा, फाइव बाई टू आ गया। फाइव को टू से करेंगे, फाइव बाई टू आ गया। फाइव को टू से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा टू पॉइंट फाइव मीटर। ये क्या आ गई, हाइट ऑफ द प्लेटफॉर्म आ गई, ठीक है। तो ईजी क्वेश्चन था, आप इसको ध्यान से देख लेना। बस इसमें क्या पॉइंट नोट करने वाला था, जो हमने मिट्टी कुएँ से निकाली है, कुआँ खोद कर निकाली है, वो उस उसी मिट्टी से हमने क्या बनाया है, प्लेटफॉर्म बनाया है। यानी कि वॉल्यूम ऑफ वॉल्यूम ऑफ क्या आ जाएगा, volume of cylinder equal to volume of platform, यानी कि वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड। यही हमारा पॉइंट था जिससे हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, बिल्कुल इजी है। तो the volume of a right circular cylinder, volume दे रखा है सिलेंडर का, वॉल्यूम दे रखा है four forty eight pi square centi cubic आएगा यहाँ पे, ठीक है, क्यूबिक सेंटीमीटर। एंड हाइट दे रखी है, उसकी हाइट दे रखी है seven centimetre. Find the lateral surface area. Lateral surface area का मतलब होता है कर्व्ड सरफेस एरिया, बात एक ही है, चाहे लेटरल सरफेस एरिया कह लो चाहे कर्व्ड सरफेस एरिया कह लो, और टोटल सरफेस एरिया, दो चीज़ें हमने निकालनी है। जो जो गिवन है वो लिख लो, ये तो बिल्कुल ईजी क्वेश्चन है। हाइट ऑफ द सिलेंडर कितना है, सेवन सेंटीमीटर, और हमारे पास वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर कितना है, four forty eight pi cubic metre. ये आ गया हमारे पास वॉल्यूम। दो चीज़ें दी हुई थी, हाइट हमने लिख ली और वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर लिख लिया। वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर क्या होता है, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर आप कहोगे पाई आर स्क्वायर एच होता है। तो पाई इधर भी पाई है, इधर भी पाई है, जब उधर जाएगा तो डिवाइड करेगा, पाई पाई से पाई क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। यहीं पे मैंने कैंसिल कर दिया। और आर स्क्वायर और एच की वैल्यू कितनी है, एच की वैल्यू है सेवन। अब सेवन इधर मल्टीप्लाई कर रहा है, उधर जाके कर देगा डिवाइड। फोर फोर्टी एट को सेवन डिवाइड करेगा तो आएगा सिक्सटी फोर। तो आर स्क्वायर की वैल्यू आ गई हमारे पास सिक्सटी फोर। हमें तो आर की वैल्यू चाहिए, हमें आर स्क्वायर की वैल्यू नहीं चाहिए, तो दोनों तरफ ले लेंगे स्क्वायर रूट। स्क्वायर से कट गया स्क्वायर रूट, सिक्सटी फोर का स्क्वायर रूट होता है एट, क्योंकि सिक्सटी फोर को हम ऐसे लिख सकते हैं एट एट जा सिक्सटी फोर, तो एक पेयर बन गया। तो हमारा क्या आ गया, इसका रेडियस कितना आ गया, एट आ गया, एट सेंटीमीटर आ गया इसका रेडियस। अब हमारा क्वेश्चन बिल्कुल ईजी हो चुका है, हमने निकालना है लेटरल सरफेस एरिया, या फिर ऐसे कह सकते हैं curved surface area. Curved surface area cylinder का क्या होता है, टू पाई आर एच। तो टू पाई की वैल्यू क्या है, ट्वेंटी टू बाई सेवन है। आर कितना है, एट है, और एच कितना है, सेवन है। तो इसको सेवन से हो गया सेवन कैंसिल, टू की मल्टीप्लाई ट्वेंटी टू और एट से करेंगे तो आ जाएगा three fifty two square centimetre. ये हमारा आ गया कर्व्ड सरफेस एरिया। अब निकालेंगे हम total surface area. Total surface area का आपको फार्मूला याद होना चाहिए, two pi r into r plus h. तो टू पाई की value twenty two by seven, r कितना है, एट है, आर एट है, एच सेवन है, एट और सेवन हो जाएगा फिफ्टीन। अब ये Two multiply twenty two by seven multiply eight multiply fifteen. अब ये कट तो हो नहीं रहा है, कुछ भी कट नहीं हो रहा है, तो इन सब की कर देंगे हम मल्टीप्लाई, इन सब की मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा फाइव टू एट जीरो, नीचे क्या है सेवन है, सेवन से डिवाइड करेंगे तो आएगा, इसको डिवाइड करने के बाद आएगा seven fifty four point two eight square centimetre. तो ये हमारा ये क्वेश्चन भी हमारा क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। अब इसका नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है। अब क्वेश्चन नंबर थर्टीन है इसका, verify Euler formula for square pyramid, triangular prism and rectangular prism. इसके लिए हमने ऑयलर फार्मूला को क्या करना है, वेरीफाइड करना है। ये क्वेश्चन मैंने वर्कशीट एट में आपको करवा रखे हैं, आप उसको एक बार देख लेना अच्छे से, ठीक है, तो आपको जल्दी से समझ आ जाएगा। अब स्क्वायर पिरामिड क्या होता है आपको ये पता होना चाहिए, और ऑयलर फार्मूला क्या होता है आपको ये पता होना चाहिए। ऑयलर फार्मूला क्या होता है, ये होता है F plus V minus E equal to two, ये है ऑयलर फार्मूला। ये फेसिस होता है, ये वर्टिसेस और ई मीन्स एजिस, और इक्वल टू क्या आएगा टू। फेसिस और वर्टिसेस को ऐड करेंगे और उसमें से जब एजिस एजिस माइनस करेंगे तो आंसर क्या आएगा, हमेशा टू आएगा। इसी को हमने वेरीफाई करना है। तो सबसे पहले वेरीफाई करना है स्क्वायर पिरामिड के लिए। अब सबसे पहले आपको यही पता होना चाहिए स्क्वायर पिरामिड होता क्या है। तो स्क्वायर पिरामिड होता है ये, इधर देखो स्क्वायर पिरामिड होता है ये, यानी कि नीचे एक स्क्वायर है और उस जैसे एक स्क्वायर क्या है ऐसे नीचे बना हुआ है और इस साइड पे एक ट्रायंगल खड़ी है, इस साइड पे भी एक ट्रायंगल खड़ी है, इस साइड पे भी एक ट्रायंगल खड़ी है, इस साइड पे भी एक ट्रायंगल खड़ी है, चारों साइड पे एक ट्रायंगल खड़ी है और चारों ट्रायंगल एक सिरे पे ऐसे एक वर्टेक्स पे ये मिल जाती हैं। तो इसको बोलेंगे स्क्वायर पिरामिड। तो इसके फेस कितने हो गए, आप कहोगे इसके फेस हो जाएंगे फाइव, एक हो गया स्क्वायर और चार ट्रायंगल, तो कितने हो गए फेस इसके फाइव। ऐसे ही इसके वर्टिसेस कितने हो गए, वर्टिसेस भी आप वर्टिसेस भी इसके फाइव हो जाएंगे और एजेस कितनी हो जाएंगी, एट हो जाएंगी। वर्टिसेस फाइव कैसे होंगे, इसके सिरे कितने होंगे, कोने कितने होंगे, वन टू थ्री फोर और एक ये ऊपर वाला फाइव, ये हो गए इसके वर्टिसेस। और क्या है भाई इसके, और एजेस कितने होंगी, एजेस एट होंगी। देखो नीचे one two three four five six seven eight, ये जो भी लाइन सेगमेंट है ये कितने हैं लाइन सेगमेंट, एजेस का मतलब ये लाइन सेगमेंट कितने बने हुए हैं इसमें, तो आप कहोगे एट बने हुए हैं। तो हमने लिख लिया फेसिस, फेसिस फाइव हैं स्क्वायर पिरामिड के, वर्टिसेस फाइव हैं और एजेस कितने हैं एट हैं। अब ऑयलर, ऑयलर फार्मूला लिख दो, F plus V minus E equal to two. अब इसकी ले लो, इसी को हमने वेरीफाई करना है, इसी फार्मूले को वेरीफाई करना है। अब इसकी ले लो लेफ्ट हैंड साइड, ये वाली लेफ्ट हैंड साइड ले लो और ये राइट हैंड साइड है टू। तो F plus V minus E, ये हमने लेफ्ट हैंड साइड ले ली। एफ की वैल्यू रखो फाइव, वी की वैल्यू रखो फाइव और ई की वैल्यू रखो एट, रख दी। फाइव प्लस फाइव कितना होता है टेन, टेन माइनस एट कितना होता है टू, तो हमारा आंसर क्या आ गया टू। और राइट हैंड साइड में भी क्या था टू, तो left hand side equal to right hand side, ये हमारा क्या हो गया वेरीफाई हो गया। तो बिल्कुल ईजी था ये तो। अब नेक्स्ट है, नेक्स्ट किसको वेरीफाई करना है हमने, वेरीफाई नेक्स्ट करना है हमने ट्रायंगुलर प्रिज्म को। सबसे पहले तो हमने ये देखना पड़ेगा कि ट्रायंगुलर प्रिज्म होती क्या है। ट्रायंगुलर प्रिज्म होती है ये, ठीक है, ये क्या है? ट्रायंगुलर प्रिज्म। एक ट्रायंगल इधर है, एक ट्रायंगल इधर है, यानी कि बेस और टॉप जिसका सेम हो, ठीक है। अगर नीचे ट्रायंगल है तो ऊपर भी ट्रायंगल होनी चाहिए, उसी को प्रिज्म कहते हैं। नीचे स्क्वायर है तो ऊपर भी स्क्वायर होना चाहिए। बेस और टॉप होता है सेम, किसमें? प्रिज्म में। प्रिज्म में क्या होता है? बेस और टॉप सेम होता है। और पिरामिड में क्या होता है? नीचे वाला कुछ भी हो सकता है, बेस कुछ भी हो सकता है, और जो जितनी भी उसकी लेटरल फेसेस हैं वो क्या होती हैं? ट्रायंगल होती हैं, ट्रायंगुलर होती हैं, ठीक है। तो ये है हमारा ट्रायंगुलर प्रिज्म। ट्रायंगुलर प्रिज्म, आप इसका देखो, ट्रायंगुलर प्रिज्म के देखो नीचे क्या है, एक तरह से आप ये लगाओ एक पैरेललोग्राम है नीचे ट्रायंगुलर प्रिज्म के, ठीक है। और एक ऐसे इस टाइप की ये फिगर है, इस टाइप की ये, इस टाइप का एक सॉलिड है ट्रायंगुलर प्रिज्म। अब हमने बताना है फेसेस कितने इसके, फेसेस कितने होंगे? फाइव होंगे इसके। एक नीचे पड़ा है, ठीक है, एक साइड में, एक इस साइड में, तीन हो गए और दो ट्रायंगल हो गए, कितने हो गए? फाइव फेसेस हो गए इसके। और वर्टिसेस कितने हो गए इसके, कोने कितने हो गए? कॉर्नर वन टू थ्री फोर, और ये हो जाएगा हमारे पास फाइव और सिक्स, सिक्स फेसेस हो जाएंगे, सिक्स वर्टिसेस हो जाएंगे, one two three four five six. अब इसके लाइन सेगमेंट गिन लेंगे हम, कितने हो जाएंगे लाइन सेगमेंट जब हम गिनेंगे, one two three four, four हो गए नीचे, फाइव सिक्स और सेवन एट नाइन, टोटल कितने हो जाएंगे? नाइन हो जाएंगे। अब ऑयलर फार्मूला लगा दो। ऑयलर फार्मूला होता है F plus V minus E equal to two. तो लेफ्ट हैंड साइड क्या आ जाएगा? F plus V minus E, ये है लेफ्ट हैंड साइड। एफ की वैल्यू रखो फाइव और वी की वैल्यू रखो सिक्स और ई की वैल्यू रखो नाइन। सिक्स प्लस फाइव कितना हो जाएगा? इलेवन, इलेवन माइनस नाइन कितना हो जाएगा? टू। तो ये, और राइट हैंड साइड में क्या, क्या था? टू। तो left hand side equal to right hand side, हमारा फॉर्मूला क्या हो गया? वेरीफाई हो गया। अब नेक्स्ट इसका लास्ट पार्ट देखते हैं इसका। अब इसका लास्ट पार्ट है रेक्टेंगुलर प्रिज्म। रेक्टेंगुलर प्रिज्म के लिए वेरीफाई करना है ऑयलर फार्मूला को। रेक्टेंगुलर प्रिज्म होता है ऐसा, आप कहोगे कि जो एक, एक क्यूबॉइड होता है उसी को हम रेक्टेंगुलर प्रिज्म कह सकते हैं। रेक्टेंगुलर प्रिज्म क्या कैसा होता है भाई? क्यूबॉइड जैसा होता है। अब क्यूबॉइड के आपको पता है फेस कितने होते हैं? सिक्स होते हैं, सिक्स फेस होते हैं। मान लो कोई कमरा है, रूम में है, रूम के कितने फेस होंगे? आप कहोगे रूम के सिक्स फेस होंगे। वर्टिसेस कितने होंगे? One two three four five six seven eight, eight होंगे। और एजेस कितने होंगे? लाइन सेगमेंट कितनी होंगी? लाइन सेगमेंट इसमें होंगी ट्वेल्व। तो हमने लिख लिया फेस, फेसेस कितने हो गए रेक्टेंगुलर प्रिज्म के? सिक्स, और वर्टिसेस कितने हो गए? एट, और एजेस कितने हो गए? ट्वेल्व। और ऑयलर फार्मूला लिख लो, F plus V minus E equal to two. इसकी ले लो left hand side, F plus V minus E, तो लेफ्ट हैंड साइड ले ली हमने, एफ की वैल्यू कितनी है? सिक्स, सिक्स रख दी, और वी की वैल्यू एट है, एट रख दी, और ई की वैल्यू ट्वेल्व है, ट्वेल्व रख दी। अब एट प्लस सिक्स होता है फोर्टीन, फोर्टीन माइनस ट्वेल्व होता है टू, तो टू, और राइट हैंड साइड में भी क्या था? Two, left hand side equal to right hand side. ये हमने क्या कर दिया भाई? फॉर्मूले को वेरीफाई कर दिया।
अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर देना। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।